हेलो वीवर्स मैं डॉक्टर रश्णा होमेपतिक फिजिशन आज मैं आपको लुम्बर स्पाइनल हिस्टोनोसिस के होमेपतिक मेडिसन बताएंगे जो कम्प्लीट क्योर करती है विदाउड एने साइड इफेक्ट लुम्बर स्पाइनल इस्टोनोसिस मेंस होता है लॉस ऑफ ह fiance सekनलीट क्यास है लुक्राइए जोवास्बर स्पाइनल स्पाइनल इसकंशन निट्र श्युम्बर स्पाइनल श्टोनोसिसरी लॉस कंश संत्र स्फाइनल इसे oках जाध चाइनलेस पाइनलेस t कारण होते हैं जिनके कारण से यह अपियर होता है कि स्टिंगलिंग इन हैंड्स मतलब हात पाओं में जुन्जुनी होना या सो जाना नमनेस हो जाना हैंड्स आम फूट लेक्स पैरों में हातों में किसी भी लिंग लॉंग में अपियर हो जाते हैं वीकनेस हिंड्स आम फूट लेक्स कमजोरी आना हाथ पैरों में प्रॉब्लम विद वाकिंग चलने में दिक्कत होना बैलेंस खुवर णिझ फुट लेक्षब खान बास बॉर्ब प्रॉब्चर लॉट 2 हैंड्स पैरों 9 वनेकेसन अप्रॉब्छ अड़ओ खुब्चर लॉच्बर्ण उ and stiffness of pain इस तरीकी से फैन अप्यार होते हैं सांविर्स नासिस के स्वेच्छ नासिस जतने भी कंप्लेंस हैं बैटने में उपने में दिक्कत होती जलने फिरने में प्रॉब्रम साथी है बहुत बीस्टेंस आ जाती है साथ में कि दर स्ट्वार्ट हो जाते हैं जैसे स्लाइट वामिटिंग नॉशिया एडएक त्रेश फेज इचिंग बनने इस एक्स्ट्रीम पेन ओता श्ट्री भी आपएर जाती लेक्स में तरीकित साइनिक सुम्टम में प्यार जाते हैं इस पाइनल इस्टेन और अंवेस्टिकेशन पीज कनला अफेदte इने इंवेस्टिकेशन डिय अ न सबभाब के से को मैडिजिन है जू सिंपलम इस एक्टे इस सलैक्कर करें आपको इस वीडियो में डिस्ट जो करते हैं बट अगर आपका कुटोatin से सफर करें तो यह मेडिसन आप यूज कर सकते हैं स्टार्टिंगे वन को वीक से यूज करिए अगर रेलीव है तो से चंटीनिट विक यूज कर सकते हैं अपको क्रोनिक कंडिशन से लुंबर इस्ट्रो नॉसिस को साथ में अधर है इसवी और बहुत समय से आप सफर कर रहे हैं तो आपको में परती कंसर करना चाहिए साप कंप्रीट के और हो सकते हैं इस इन एक प्रिद्मेंट सोते हैं इस डिफ्रेंट इफ्रेंट कंसिटूशन और इफ्रेंट मैडिसन सेल करते हैं कर दो तांस अधे फॉर वीक लिए यूज करना है और इस मौनिंग एंप्रीस नाइट अथर भी इस करना है आपको एक्सेसी सूगर विटिमिस इलेटेट लाइक फोर्स भी आवाइट करने हैं अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब करें जिसने मेरे नेक्स वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सब्सक्राइब लुंबर इस्पैंडर इस्टो नोसिस से रिलेटिव कुछ केवरी है इन कोश्चन से तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं तो पूछ सकते हैं